हelo friends आज हम बनाइंगे banana and apple और इसके लिए आज मैंने oil पिस्टू इंगर का use किया है तो सबसे पहलर हम yellow color से banana की drawing करेंगे आप drawing करने के लिए अब दिख सकते हैं कि banana की curve all shape है तो हम curve ही उसकी drawing बनाएंगे curve शेप में ड्राइंग बनाते हुए उसका structure ट्रॉ कर लेंगे मैंने direct oil pistol कलर के साथ ही ट्रॉ किया है अपने बनेना के structure को देन उसके बाद मैंने apple को ट्रॉ करना तो apple को ट्रॉ करने के लिए मैंने crimson red लिया है और उसके साथ मैं उसकी outline कर रही हूँ और जहाँ पर मुझे yellow color दिखेगा वहाँ पर मैं yellow color के साथ outline दूँगी अगर कहीं भी आप लोगों से बनाते हुए कोई कल्ती हो भी जाती है तो हम उसको अपने color के साथ ही ठीक भी कर सकते हैं साथ में ही के देन अब हमने yellow color दिया है और yellow color से जहां-जहां हमें apple के उपर yellow color दिख रहा है हमने yellow color की shading कर दी है दैन उसके बाद हम crimson red से apple पी shading स्टार्ट करेंगे ऐसे ही धीरे-धीरे हमने apple के उपर crimson red color से shading कर देनी है जहां-जहां हमें red color दिख रहा है देन आप देख सकते हैं कि मैंने उपर के portion को red color से shade कर दिया है देन उसके बाद मैं बाकी portion को भी धीरे-धीरे डाक करूंगी इसमें भी हमने एक चीज का process का ध्यान रखना है कि आपने layer first जो है वो light लगानी है and then उसके उपर ही layers को लगाते जाना है जो color हमें show हो रहा है यहां दिख रहा है जिसको हम visibly देख पा रहे हैं उसको हम धीरे-धीरे उसके उपर apply करते जाएंगे different shades को और different layers को color के उपर ही apply करेंगे जिससे कि वो dark show होगा और जो color हमें देना है वो हम उस पे shade दे सकते हैं आइल पेस्टिल की एक ही सबसे best चीज है कि यह एक दूसरे में बहुत अच्छी तरह से mix हो जाते हैं यूंके mixing process बहुत ही अच्छा होता है तो इसलिए मुझे भी oil pastry color बहुत पसंद है अब मैं आप देख सकते हैं कि मैंने red color के उपर से क्योंकि मुझे उसमे और यलो color की shade दिख रही है तो मैंने उसके उपर lemon yellow color का use किया है then again मैं उसके उपर crimson red को तुभारा से कर रही हूं जिससे की जो डाक जो हमें जादा yellow color दिख रहा है अब हम उसको थोड़ा सा दबा देंगे मतलब उसको और थोड़ा सा yellow color भी जो है छुप जाएगा ऐसे ही हमने अलग-अलग layers लेनी है और अलग-अलग layers को बार-बार उसके उपर लगाते जाना है हां उसके जो color के texture है या sheet का texture है वो खतम नहीं होना चाहिए हमें इतने हद तक color को proper way में लगाना है और दीरे-दीरे करके हमने नीचे के portion में भी red yellow color के साथ cover कर लिया है नाओ मैंने brown color लिया है spicy brown और spicy brown के साथ मैंने जो हमारा apple है उसके उपर उसकी shading दी है देन आम में dark brown color ले रहे हूं और जहां पर मुझे dark portion देख रहे है आपल पे मैं वहाँ वहाँ थोड़ा थोड़ा dark brown color apply कर रहे हूं जो कि हमारे एपल के अपर पोर्शन को जहां पर उसकी सब्सक्राइब कर दिख रहा है तो हम उसको डाक कर देंगे देन उसके बाद मैंने brown color को लिया है यह है normal spicy brown color और उसको apply करते हुए color को dark brown color को भी mix कर दिया है then after this मैंने dark brown color लिया है जो की हमारे एपल के अपर पोर्शन को जहां पर उसकी stem है हमें दिख रही उसको cover करने के लिए और उस पे हमने apply कर दिया है और stem भी हम dark brown color के साथ ही बना लेंगे then after this हमने black color लिया है और जो उसकी depth है उसको show करने के लिए जो अपर पोर्शन है एपल की ब्रांच वाला पोर्शन उसकी depth को show करने के लिए हम black color का use करेंगे अराम से धीरे धीरे हमने color करने हैं जिससे की color जो है इधर उधर ना लगे और हमारी drawing खराब ना हो अब हम little bit yellow color का use करते हुए उसको mix कर देंगे आप देख सकते हैं कि जो side का portion था वो black और brown yellow color के साथ mix होकर properly color shade आगे है अब इसके बाद हमने yellow color लिया और जहां हमने डाक्टराउं पर लगाया था apple पे वहां पर हमने yellow color के साथ apply किया और उसको हमने अपनी finger के use के साथ अपनी finger tip को use करते हुए उस color को वहां पर mix कर लिया अब हम अपने banana को complete करेंगे तो banana को complete करने के लिए सबसे पहले हमने yellow color लिया और पूरे banana पे हम yellow color को apply कर लेंगे banana को properly yellow color से apply कर लेना है उसके बाद finger की help के साथ हम color को properly mix कर लेंगे yellow color करने के बाद हमने brown color लिया है और brown color के साथ जहां-जहां हमें brown shade दिख लिया बनाना पर हम वहां पर brown color को apply करेंगे और finger की help से mix कर लेंगे then after this हमने dark brown color लिया है और जहां-जहां हमें dark brown color दिख रहा है हम वहां पर dark brown color को apply करेंगे झाल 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 अब हमने उसी brown color के साथ जो हमने brown color apply किया है बनाना पर उसी के साथ हमने टहनी जो दिख रही है आपको उसको बना लेना है पर जाल झाल झाल अब हम अपनी finger की help से brown color को mix कर लेंगे इसके बाद हमने ब्लैक कलर लेना है और जहां जहां पर आपने प्राउंकर को इस्तमाल किया है और जहां हमें ब्लैक कलर शो हो रहा है दिख रहा है यां डार्क पोर्शन दिख रहा है वहां पर हम ब्लैक कलर को एपलाई करेंगे देन फिंगर की हल्प से उसे भी हम मिक्स कर लेंगे यहां पर हमने फिंगर को बहुत ही हलका हलका इस्तमाल करना है और धीरे धीरे से उसे मिक्स करना है देन मैंने लाइट राउंडर लिया है जो बहुत ही जादा लाइट है और उससे हमने अपने बनेना पे थोड़ा थोड़ा एपलाई करना है इसके बाद भी हम अपनी फिंगर के साथ ही इस कलर को भी थोड़ा थोड़ा मिक्स कर लेंगे अब हम लेंगे वाइट कलर और वाइट कलर जहां पर आपको बनेना पे वाइट शेड दिख रही है वहाँ पर हमने शाइन दिखाने के लिए वाइट कलर का इस्तमाल करना है और इस तरह से तलर को वाइट कलर को अपलाई करना है बनेना पर और उसकी प्रांच पर भी हम वाइट कलर को थोड़ा थोड़ा अपलाई कर देंगे अब हम और अफ़ वाइट कलर लेंगे और बनेना के ओपर हम अफ़ वाइट कलर को एपलाई करेंगे जिसे की जो बनेना की जो एक प्राइट मैस है यलो कलर की वो कम हो जाएगी और बनेना जो औरिजिनल बनेना है उसकी जैसी शेड देखा यह हमने कम्प्लीट बनेना पर अप्लाई किया है अप्लाई करेंगे और जो हमने स्पॉट्स बनाए थे बनेना पर उनको थोड़ा सा और उभारेंगे उसको शो करना है हमने तो उसके लिए हम दुबारा से अधर कलर से वो ब्राउन और ब्लैक का हमने इस्तमाल किया था हम उन कलर्स को यूज़ करके इन स्पॉट्स को थोड़ा सा उभारने में हेल्प लेंगे और फिर हमारे एपल की जो पोर्शन में हमें यलो जादा दिख रहा है हम वहाँ पर यलो कलर को एपलाई करते हुए तेन मैंने ब्लैक कलर लिया है और ब्लैक कलर से मैं दुबारां से थोड़ा सा ब्लैक कलर को जो स्पॉर्ट्स में बनेहां पयद कर रहे हैं उस परिक्त रहा हूं और साथ साथ में थोड़ा थोड़ा reparां कलर भी जोकि मैंने ने आपको पहले ही परोड दिया है तो हम ऐने ब्लाक कृर्ट लिया है और बनेना के फ्रॉंड पॉर्शन आ हिए और जिन पॉर्शन में ब्लैक की रहा है चोड़ा सा डाइक क्राइए आप देख सकते हैं कि हमारी ट्राइंग कम्प्लीट है और यदि आपको मेरी ट्राइंग पसंद आई हो प्लीज मेरे चैनल पर विजिट करें सब्सक्राइब करें लाइक एंड शेयर करें थैंक यू